Welcome to accessible tech centre. इस यूट्यूब चैनल पर आपको स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर यानी कि जॉज और NVDA के साथ मिलती है कंप्यूटर की basic knowledge. So like, share and subscribe to accessible tech centre. अगर आप चाहते हैं इस चैनल की वीडियो सबसे पहले पाना तो नोटिफिकेशन बेल को सेट करिए ऑल पर। Happy accessibility.
Happy accessibility.
नमस्कार, मेरा नाम है सर्वजीत। स्वागत है आपका अपने YouTube channel accessible tech centre में। तो आज हम बात करेंगे कि NVDA स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर में किसी भी एड-ऑन को कैसे रिमूव कर सकते हैं। ओके, स्पेशली हम इसमें IBM TTS N V NVDA add on को रिमूव करके प्रैक्टिकली देखेंगे। इससे पहले हम देख चुके हैं कि IBM TTS को जो NVDA में कैसे यूज़ करना है, इसको मैंने कंप्लीट आपको एक्सप्लेनेशन दिया है। आपने नहीं देखा तो आपको देखना चाहिए अगर आप यूज़ करना चाहते हैं IBM TTS, जो कि एक एलोक्वेंस की वॉइस की तरह है, उसकी भी IBM TTS की भी वॉइस है। तो जो लोग एलोक्वेंस को मिस करते हैं वो IBM TTS को यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा आ, काम करता है IBM TTS। Okay, आ, इसके अलावा मैं आपको दिखाऊंगा कि वहाँ AddOns NVDA में कहाँ पे मिलते हैं, जिससे कि आप और भी वहाँ से AddOns को आप NVDA में इंस्टॉल कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, जिससे कि NVDA में आपको और भी फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, अब मान लो कि IBM TTS नहीं यूज़ करना, आप इसको रिमूव करना चाहते हैं, तो रिमूव कर, करने के लिए आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं, लेकिन इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए इंटरनेट की की ज़रूरत होगी। तो आप इंश्योर करें कि आपका सिस्टम इंटरनेट से कनेक्टेड होना चाहिए। ओके, तो इसके लिए रिमूव करने के लिए आपको चलना पड़ेगा NVDA की NVDA मेन्यू में, इंसर्ट प्लस एन से NVDA menu आया, डाउन एरो से टूल्स में,
NVDA menu. Preference tool submenu T.
Tools का मेन्यू आया, यहाँ पे एंटर।
View log L.
अब डाउन एरो प्रेस करना है,
Speech view Braille add-on store A.
AddOn Store में आपको जाना है, AddOn Store पे एंटर प्रेस करना है।
Add-on store warning dialog. Add-ons are created by the NVDA community and are not vetted by Nevada Access. Nevada Access cannot be held responsible for add-on behavior. The functionality of add-ons is unrestricted and can include accessing your personal data or even the entire system. Don't show this Message again checkbox not checked Alt plus D.
अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ है, ये जो AddOns क्रिएट होते हैं इनको NVDA बनाने वाली कंपनी, NVDA को डेवलप करने वाली कंपनी एनवी एक्सेस नहीं डेवलप करती, वो AddOns को नहीं डेवलप करती। AddOns को डेवलप करते हैं NVDA कम्युनिटी। एक कम्युनिटी है जहां पर NVDA को यूज करने वाले लोग हैं, वो लोग AddOns को डेवलप करते हैं। आपको ये पता ही होगा कि NVDA एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। ओपन ओपन सोर्स मतलब NVDA को कस्टमाइज किया जा सकता है, जबकि जॉज को नहीं कस्टमाइज कर सकते। ओके, तो NVDA एक कस्टमाइजेबल सॉफ्टवेयर है, इसलिए एक NVDA कम्युनिटी है जो कि NVDA को और एफिशिएंट बनाने के लिए वो AddOns को डेवलप करते हैं, जो कि NVDA के साथ इंस्टॉल करके हम NVDA को और एफिशिएंट बना सकते हैं। ओके, तो अब ये nvaccess.org की तरफ से आपके लिए एक वार्निंग है कि AddOns को इंस्टॉल करने के बाद अगर कोई प्रॉब्लम होती है, किसी तरह का कोई इश्यू होता है, तो उसके लिए एनवी एक्सेस रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। उसके लिए आप खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे या फिर NVDA कम्युनिटी। और NVDA कम्युनिटी तो आपको बोलती नहीं है करने के लिए, तो डायरेक्टली आप खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे एड ऑन को यूज करने के लिए। ओके, लेकिन जहां तक मेरा मेरी जो ऑब्जर्वेशन है, AddOns को यूज करने से कोई प्रॉब्लम मुझे हुई नहीं है, तो आप भी इसको आ, अच्छे से यूज करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ। ओके, तो यहां पर टैप करेंगे तो ओके बटन आएगा।
OK button Alt plus O.
ओके बटन पे स्पेस बार कर सकते हैं, तब आप डायरेक्टली AddOn Store में पहुंच जाएंगे। इसके अलावा एक बार और देखिए, शिफ्ट टैप करता हूं मैं।
Don't show this message again checkbox not checked Alt plus D.
अगर आप चाहते हैं ये मैसेज दोबारा ना डिस्प्ले हो तो आप इसको चेक कर सकते हैं। कि फिलहाल मैं ओके पे स्पेस बार करूंगा।
OK button Alt plus O. Space add-on store installed add-ons all dialog IBM TTS driver with libraries pre-integrated now with auto update support.
अब यहाँ पर AddOn Store ओपन हो चुका है। बाय डिफॉल्ट देखिए ये जो AddOn Store है ये मल्टी टैब वेब पेज है ये। ओके, शिफ्ट टैब करता हूं मैं, आपको दिखाता हूं।
Search enabled slash this channel combo box tab control installed add-ons tab selected.
टैब कंट्रोल बोला ना, यहाँ पर और भी यहाँ पे टैब है। बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल्ड टैब है,
Update installed add-ons tab selected.
इंस्टॉल्ड एड ऑन टैब, ये बाय डिफॉल्ट ये भी एक्टिव एक्टिव है। अगर यहाँ पर बाकी के टैब को आपको आपको एक्सेस करना है तो आप राइट एरो प्रेस करिए,
Updatable add-ons tab selected.
आप अपडेटेबल AddOns ये दूसरा टैब है। इनके बाद इनके सब ऑप्शंस को यूज़ करने के लिए आप टैब यूज़ करेंगे। अगेन मैं राइट एरो प्रेस करता हूँ।
Available add-ons tab selected.
Available AddOns कौन कौन से AddOns अवेलेबल हैं AddOn Store पे ये आपको देखना है तो आप यहाँ पर कर्सर रखेंगे और टैब की प्रेस करेंगे तो आपको बाकी के AddOns मिल जाएँगे जितने भी AddOns यहाँ पे अवेलेबल हैं। ओके, आप अपने नीड के बेस पे AddOns को इंस्टॉल कर सकते हैं और उनको यूज़ कर सकते हैं। Okay,
Installed incompatible add-ons tab selected.
Installed incompatible AddOns, कुछ ऐसे AddOns होते हैं जो इनकम्पैटिबल होते हैं, कई बारी NVDA के साथ अच्छे से वर्क नहीं करते, तो वो आपको यहाँ पे NVDA आपको दिखा देगा इस वाले टैब में कि कौन से AddOns आपने इंस्टॉल किया है और वो इन इनकम्पैटिबल है, यानी कि वो कंपैटिबल नहीं है NVDA के साथ, वो यहाँ पे आपको उनकी लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगी। ओके, तो अभी हम चलते हैं, मैं लेफ्ट एरो करता हूँ,
Available add-ons. Update of installed add-ons tab selected.
इंस्टॉल्ड एड ऑन, यहाँ पर इस वाले टैब में आपको वो सारे AddOns की लिस्ट मिल जाएगी जो आपने इंस्टॉल किया है अपने सिस्टम में। ओके, तो मैं टैब की प्रेस करता हूँ।
Channel combo box all collapsed alt plus N.
अब चैनल यहाँ पे क्या करना चाहिए आपको, ऑल बाय डिफॉल्ट ऑल ठीक है। Okay,
Enabled slash disabled combo box all collapsed.
एनेबल कौन कौन से, अब जो जितने भी आपने AddOns इंस्टॉल कर रखे हैं उनमें से कौन सा आपको एनेबल या डिसेबल करना है वो आप देख सकते हैं यहाँ से। ओके, यहाँ पे ऑल है,
Search edit alt plus S blank.
यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हैं AddOns को।
Installed add-ons list alt plus A IBM TTS driver with libraries pre-integrated. Now with auto update support status enabled installed version 23.12.1 channel external author David CM less DHF 360 at mail.com.
ये पूरा AddOns का डिटेल बता रहा है। सर्च के बाद आप टैब प्रेस करेंगे तो AddOns की लिस्ट आ जाएगी जो जो आपने इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर अभी मेरे पास एक ही है। ओके, तो यहाँ पर मान लो कि ये जो IBM TTS है,
Description edit read only multi-line this is the IBM TTS synthesizer.
टैब की प्रेस करेंगे तो
Installed add-ons list alt plus A. I.
देखिए लिस्ट है यहाँ पे। अभी फिलहाल एक ही AddOns है मेरे पास, तो मान लो यहाँ पे दो तीन AddOns होते तो क्या करना होगा आपको, जिस AddOns के बारे में आप, जिस AddOns को आपको मॉडिफाई करना है वहां पर आप कर्सर रखेंगे और उसके बाद टैब की प्रेस करेंगे तो
Description edit read only multi-line this is the IBM T.
ये IBM TTS है, AddOns IBM TTS पे मेरा कर्सर है अभी। उसके बाद मैंने टैब की प्रेस किया तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आ गया है। डिस्क्रिप्शन में IBM TTS के बारे में यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप इसको रीड कर सकते हैं। अगेन आप टैब के, टैब की प्रेस करिए,
Actions button alt plus C.
एक्शंस आएगा।
Other details edit read only multi-line alt plus O author David CM less DH.
यहाँ पे अदर डिटेल भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके ऑथर हैं, और भी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएँगे।
Install from external source button Alt plus X.
Install from external source, यहाँ पे आप एक्सटर्नल सोर्स से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपको कहीं से मिलता है तो। वैसे AddOn Store से ही इंस्टॉल करिए तो ठीक है। ओके, यहाँ से आप क्लोज कर सकते हैं।
Close button. Tab control installed.
फिर से हम टैब वाले टैब पे आ चुके हैं, यहाँ पे चार टैब हैं। ओके, तो मैं शिफ्ट टैब करता हूँ, एक्शंस पे चलेंगे, रिमूव करना है तो
Close install other detail actions button Alt plus C.
Actions actions button आया, यहाँ पे स्पेस बार या फिर एंटर प्रेस करना है।
Context menu.
देखिए कॉन्टेक्स्ट मेनू यहाँ पे ओपन हो चुका है स्पेस बार करते ही। अब यहाँ पे अप एंड डाउन एरो का आप यूज करेंगे, यहाँ पे Disable कर सकते हैं, Remove कर सकते हैं, Help यहाँ से आप ले सकते हैं।
Disable D. Remove R. Help H. Homipagem. Disable D.
Okay, तो डिसेबल नहीं करना मुझे, मुझे क्या करना, आप यहाँ से चाहें तो डिसेबल भी कर सकते हैं, तो ये IBM TTS disable हो जाएगा, फिर काम करना बंद करेगा। दोबारा से आपको यहीं से एनेबल करना पड़ेगा। ओके, जहाँ पे अभी डिसेबल आ रहा है यहाँ पर फिर एनेबल आ जाएगा। Okay, तो मुझे रिमूव करना है तो मैं यहाँ पे रिमूव पे एंटर प्रेस करूंगा।
Remove R. Remove add-on dialog. Are you sure you wish to remove the IBM TTS driver with libraries pre-integrated? Now with auto update support add-on from NVDA. This cannot be undone. About add-on button Alt plus A.
अब देखिए यहाँ पर रिमूव पे एंटर प्रेस करते ही एक ये आ गया एक इंफॉर्मेशन कि आप रिमूव करना चाहते हैं तो यस करना होगा।
Yes button Alt plus Y.
Tab की प्रेस करेंगे तो यस मिलेगा, No मिलेगा, About AddOn भी मिल जाएगा।
No button Alt plus N. About add-on button Alt plus A.
ओके, तो अबाउट तो आप वहीं पे रीड कर सकते हैं AddOn Store पे ही। तो मुझे रिमूव करना है तो यस पे enter.
Yes button Alt plus Y. Add-on store installed add-ons. All dialog IBM TTS driver with libraries pre-integrated. Now with auto update support. Actions button Alt plus C.
अब देखिए
Other details. Edit read only. Mo-
हमने रिमूव तो रिमूव पे एंटर किया, रिमूव वाला जो, जो ऑप्शन था वो अप्लाई भी हो गया, फिर भी अभी IBM TTS यहाँ पर बोल रहा है, यानी IBM TTS की वॉइस ही यहाँ पे आ रही है। तो अभी क्या करना है आपको, ये AddOn Store को क्लोज करिए, या तो टैप टैप जाके टैप टैप की प्रेस करके क्लोज पे Close, यहाँ पे स्पेस बार कर सकते हैं, या फिर आप directly alt plus F four भी प्रेस कर सकते हैं।
Install for close button.
तो यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूँ।
Restart NVDA dialog changes were made to add-ons. You must restart NVDA for these changes to take effect. Would you like to restart now? Yes button Alt plus Y.
तो जैसे ही क्लोज पे एंटर किया, यानी AddOn Store को जैसे ही क्लोज किया, यहाँ पर आ गया रीस्टार्ट करने के लिए NVDA। अगर नहीं आता तो आप मैनुअली इसको रीस्टार्ट करेंगे तो आ, ये जो IBM TTS है, कोई भी AddOn है, वो रिमूव हो जाएंगे। रीस्टार्ट आपको कैसे करना है, अभी तो यहाँ पे रीस्टार्ट के लिए आ गया, नहीं आता तो आप जो डेस्कटॉप पे NVDA आता है ना, वहाँ पर आप एन प्रेस करेंगे तो NVDA आएगा, वहाँ पर एंटर प्रेस कर देंगे तब NVDA रीस्टार्ट हो जाएगा। या तो आप ऑल्ट कंट्रोल एन प्रेस करेंगे तब भी NVDA रीस्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो ये मैंने आपको दो तरीके बताए रीस्टार्ट करने के लिए। फिलहाल NVDA यहाँ पे खुद ही दे रहा है रीस्टार्ट करने के लिए, तो मैं यस कर देता हूँ।
No button Alt plus N.
टैब की प्रेस करना है, टैब या शिफ्ट टैब की से आप ऑप्शंस को एक्सेस कर सकते हैं।
Yes button Alt plus Y.
यस पे एंटर।
Welcome to NVDA dialog.
ओके, तो यहाँ पर IBM TTS remove हो चुका है, NVDA रीस्टार्ट हो चुका है, यानी क्लोज NVDA पहले क्लोज हुआ फिर से दोबारा से स्विच हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखिए वेलकम डायलॉग बॉक्स आ चुका है।
Use caps lock as an NVDA modifier key check.
टैब से आप ओके पे जाइए।
Start and show this dot OK button, desktop list, accessible tech center dot.
ओके, अब यहाँ पर IBM TTS remove हो चुका है। कैसे, हम सिंथेसाइजर डायलॉग बॉक्स में चल के देखते हैं। Control insert control S, insert plus control plus S press करेंगे तो
Select synthesizer dialog.
select synthesizer dialog box open हो चुका है। अब यहाँ पर up and down arrow press करेंगे तो आपको सिंथेसाइजर मिल जाएंगे।
E, M, eSpeak NG.
पहला है ई स्पीक,
Microsoft Speech API version 5.
एक ये है Microsoft speech,
Windows 1 Core Voices.
Windows 1 core voices, no speech, और IBM TTS अब यहाँ पे नहीं है।
No speech.
तो मुझे क्या, कौन सी वॉइस चाहिए?
eSpeak NG.
ई स्पीक चाहिए, तो ई स्पीक पे एंटर।
Desktop list. Accessible Tech Center.xlsx 12 of 17.
ओके, इस तरीके से आप, अ, इसको रिमूव भी कर सकते हैं। ओके, तो आप इसको यूज करिए। NVDA बहुत ही यूजफुल स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर ड्रॉप करें। चैनल को पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Practice file and other updates के लिए आप फॉलो कर सकते हैं accessible tech centre का व्हाट्सएप चैनल। लिंक मिलेगा आपको चैनल के अबाउट सेक्शन में। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.